Hello and I welcome you all to World Affairs. मैं हूं prashant dhawan. Now recently USA में एक बहुत ही बड़ी कंट्रोवर्सी खड़ी हो गई है और मेरे हिसाब से यूएस हिस्ट्री में शायद ही इससे ज़्यादा बड़ी कंट्रोवर्सी कभी सामने आई हो। यूएसए के आर्मी जनरल ने donald trump को इलेक्शन से पहले, यूएस इलेक्शन से पहले धोखा दिया था और इलेक्शन के दौरान भी धोखा दिया। हुआ यहाँ पे क्या था, it is absolutely hard to believe, मगर जो डॉक्यूमेंट्स है हमारे सामने है। हाल ही में एक किताब लॉन्च हुई है, किताब का नाम है Peril. Peril का मतलब होता है हिंदी में जोखिम। ये किताब कवर करती है Trump के आखिरी कुछ साल और Biden के स्टार्टिंग के कुछ महीने। किताब लिखी है Bob Woodward और Robert Costa ने। ये किताब क्लेम करती है कि Trump के अंडर जो यूएसए के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ थे, इन्होंने चुपचाप सीक्रेटली Trump को बिना बताए चाइना को दे दी वार्निंग कि Trump आप पे अटैक कर सकता है, Trump यूएस आर्मी को कह सकता है कि एक बड़ा अटैक लॉन्च करो चाइना पर, अगर ऐसा होता है तो वॉर स्टार्ट मत कर देना, हम लोग पीछे से Trump को रोकने की कोशिश करेंगे। ये बात कंप्लीटली एक्सपोज कर दी है इस किताब ने। नाउ जो ये पूरा इशू है आपको स्टार्टिंग से समझना होगा ताकि सब कुछ क्रिस्टल क्लियर हो जाए। नाउ 2020 में जो रिसेंटली चुनाव हुए हैं उसमें आप अगर देखो तो इनिशियली लग रहा था कि donald trump आराम से जीत जाएंगे। इनके अंडर यूएस स्टॉक मार्केट बिल्कुल टॉप पे थी, अनएम्प्लॉयमेंट बहुत कम हो चुकी थी, ओवरऑल अमेरिकन काफ़ी हद तक खुश थे। मगर सब कुछ चेंज कर दिया कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक ने। जैसे ही ये वायरस फैल गया उसके बाद से Trump के जीतने के चांसेस बहुत ज़्यादा कम हो गए। उसके बाद जो वोटिंग सिस्टम है वो भी काफ़ी हद तक बदल दिया गया, लोगों ने मेल के थ्रू वोटिंग करी, उससे भी माना जाता है कि donald trump के जीतने के चांसेस काफ़ी हद तक कम हो गए। तो जो ये किताब है Peril, ये यहाँ पर क्लेम करती है कि Trump बहुत ही ज़्यादा नर्वस हो गए थे 2020 की शुरुआत में जब ये वायरस बहुत तेज़ी से फैल रहा था। इनको पता था कि अगर ये वायरस तेज़ी से फैल गया तो ये हो सकता है कि इलेक्शन हार जाएंगे, और लोगों का ध्यान भटकाने के लिए, कोविड नाइन्टीन से लोगों का ध्यान थोड़ा बहुत डाइवर्ट करने के लिए पॉसिबिलिटी थी कि Trump एक बार को वॉर डिक्लेयर कर देते अगेंस्ट चाइना। इसका एक बड़ा रीजन ये भी था कि जो ये वायरस है ये चाइना से ही आया है, तो Trump यहाँ पर कह सकते थे कि जो ये वायरस है ये लीक ही किया है चाइना ने, तो इसलिए चाइना को यूएस एक सबक सिखाएगा। ये एक जेन्युइन पॉसिबिलिटी थी according to this book. Now अब पिक्चर में आते हैं मार्क माइली। यहाँ पे आप देख पाओगे ये यहाँ पे है मार्क माइली। ये थे उस वक्त यूएसए के आर्मी जनरल। आज के समय इनका प्रमोशन हो चुका है, अब ये है chief of defence staff. Biden की सरकार में भी आज भी ये बने हुए हैं और Biden ने इनको रिसेंटली दिया था एक प्रमोशन। नाउ जब ये Trump के अंडर काम कर रहे थे तब इनको पता लग गया कि donald trump यहाँ पर क्या सोच रहे हैं और एक बार को इलेक्शन जीतने के लिए ये चीन पर अटैक भी कर सकते हैं, जिससे जो ज्यादातर जनता है अमेरिका की ये Trump के पीछे खड़ी हो जाए और Trump इलेक्शन जीत ले। तो मार्क माइली को यहाँ पर डर ये था कि चाइना के पास भी न्यूक्लियर वेपन्स हैं, यूएस के पास भी न्यूक्लियर वेपन्स हैं, अगर वॉर कल को बहुत ज़्यादा बढ़ गई और न्यूक्लियर वेपन्स यूज किए गए तो it will be destructive for humanity, पूरी अर्थ के लिए खराब हो सकता है। तो मार्क माइली ने चुपचाप क्या किया था कि चाइना के जो आर्मी जनरल हैं ली जाओजेंग, इनको कॉल किया 30 अक्टूबर 2020 को।
इलेक्शन से सिर्फ कुछ ही दिन पहले इनको कॉल किया और ये कहा, देखो सुनो, हमारे प्रेसिडेंट सोच रहे हैं तुम पे अटैक करने का, अगर वो इनिशियली ऑर्डर दे दे और कुछ हमारी तरफ से मूवमेंट होती है, हम तुम्हारी कुछ सबमरीन्स डुबा देते हैं पैसिफिक ओशन में, कुछ हम बॉम्बिंग करते हैं, उससे यह अज्यूम मत कर लेना कि वॉर स्टार्ट हो चुकी है, खुद अपनी तरफ से कोई बड़ा एक्शन मत लेना, हम जल्द से जल्द कोशिश करेंगे कि Trump को अपनी पोजीशन से हटा दे और जो ये वॉर है अपनी तरफ से जो आर्मी जनरल है ये सब मिलकर रोक दें। और ये जो कॉल है इन्होंने दो बार करी थी, एक तो करी थी तीस अक्टूबर 2020 को, उसके बाद जब Trump इलेक्शन हार गए तो जनवरी आठ को भी इन्होंने कॉल करी थी चाइना को और ये कहा था कि Trump इलेक्शन हार चुका है, हो सकता है कि जाने से पहले वो एक वॉर स्टार्ट कर दे चाइना के अगेंस्ट, तो अगर यूएस की तरफ से कोई भी मिलिट्री एक्शन होता है एज्यूम कर लेना कि Trump के कहने पर बस कुछ स्टेप्स लिए गए हैं, हम ओवरऑल वॉर स्टार्ट नहीं करने वाले। और ये मानना बहुत ज़्यादा मुश्किल है कि यूएसए में जो टॉप आर्मी जनरल थे इनके, इन्होंने प्रेसिडेंट को बिना बताए चुपचाप चाइना को कॉल कर दिया और ये कहा कि वॉर स्टार्ट कर मत देना, हमारा प्रेसिडेंट इस वक्त बहुत ज़्यादा पैरानॉइड है, इसको निकलने दो, उसके बाद रिलेशंस हमारे बिल्कुल ठीक ठाक हो जाएंगे। और चाइना को एश्योर करने के लिए कि वॉर कोई बड़े स्केल पर यूएस नहीं करने वाला, माली ने एक और काम किया। माली ने यूएसए के और जो बहुत सारे कमांडर्स हैं उनको इकट्ठा किया। ये सब बाय the way Trump को बिना बताए किया गया था। और एक मीटिंग हुई और मीटिंग में ये डिस्कस किया गया कि कल को अगर Trump ये भी कहता है कि न्यूक्लियर मिसाइल लॉन्च कर दो, तो उस केस में भी ये लोग Trump की बात नहीं मानेंगे। यहाँ पे आप देखोगे Milley acted to prevent from misusing nuclear weapons, war with China, book says. तो अब यहाँ पे खड़ा होता है बहुत बड़ा मॉरल क्वेश्चन कि क्या यहाँ पर मार्क माइली ने ठीक किया? क्या कल को अगर यूएस के प्रेसिडेंट कहते कि चाइना पर एक न्यूक्लियर स्ट्राइक करो और इनके आर्मी जनरल मना कर देते, तो क्या ये नैतिक रूप से सही डिसीजन होता, या फिर इनको सीधा सीधा बात माननी चाहिए थी अपनी प्रेसिडेंट की और अटैक करना चाहिए था चाइना को? ना यहाँ पे आप पूछोगे वेट, तो इसका मतलब है Trump जेन्युइनली अटैक करना चाहते थे चाइना को। देखो ये बात टू बी ऑनेस्ट कोई जानता नहीं है कि Trump जेन्युइनली चाइना को अटैक करने वाले थे या नहीं। माइली को लगा कि हवा ऐसी बन रही है, माइली को जेन्युइनली लगा कि पॉसिबिलिटी बहुत हाई है कि ये एक बार को अपनी कुर्सी के लालच में चाइना के साथ वॉर भी स्टार्ट कर सकते हैं। तो इन्होंने प्रिकॉशनरी मेजर में यहाँ पे चाइना को ये कहा कि तुम लोग वॉर मत स्टार्ट कर देना अगर हमारी तरफ से कुछ एक्शन लिया जाए। अब ऑब्वियस सी बात है, आज के समय 2021 में आप अगर Trump से बात पूछोगे तो Trump तो यही कहेंगे कि बिल्कुल नहीं, मैंने चाइना के अगेंस्ट वॉर का कोई प्लान नहीं बनाया था। क्योंकि अगर ये कह देते हैं कि हाँ मैं चाइना को अटैक करने वाला था, तो उस केस में तो आप अगर देखो तो मार्क माइली ने जो भी किया लोग कहेंगे कि ठीक ही किया, पूरी दुनिया बच गई यहाँ पर। मगर Trump ने यहाँ पर यह कहा है कि मैं आपको गारंटी करता हूँ कि मैं कभी भी न्यूक्लियर वेपन इस्तेमाल नहीं करने वाला था। और इन्होंने ये कहा है कि माइली डम है और कुछ अपशब्द इन्होंने यहाँ पर इस्तेमाल किए इनके लिए। और इन्होंने यहाँ पर यह कहा है कि कभी भी इनका प्लान नहीं था कि इलेक्शन जीतने के लिए ये चाइना पे अटैक करेंगे। ना ऑब्वियसली आप अगर एक्सपेक्ट करते हैं Trump से कि ये एडमिट कर लेंगे ये बात, तो ये मूर्खता होगी। Trump ऑब्वियसली ये बात एडमिट नहीं करेंगे कि इलेक्शन जीतने के लिए मैंने एक बार को चाइना पे अटैक करने की भी सोची थी। मगर अजीब बात यह है कि मार्क माइली को अपॉइंट किया था donald trump ने, और आज के समय आप अगर देखो तो जो Biden ने इनको प्रमोशन दे दिया है, ये और ज़्यादा अब हायर रैंक पे पहुंच चुके हैं। जो इनके आलोचक हैं वो यहाँ पर ये कह रहे हैं कि इन्होंने बेसिकली 2020 में ही सोच लिया था कि ये Trump को धोखा देंगे और Biden की हेल्प करेंगे पावर ग्रैब करने के लिए। तो इसलिए अब क्या है कि रिपब्लिकन पार्टी, donald trump की जो पार्टी है, ये जो Biden को कह रही है कि मार्क माइली को इमीडिएटली फायर करो, क्योंकि जो इन्होंने किया है ये गलत है। क्योंकि अगर कल को कोई भी US military officer, military general ऐसे ही रशिया से बात करना स्टार्ट कर दे, चाइना से बात करना स्टार्ट कर दे बिना प्रेसिडेंट को बताए, तो इस तरीके से देश कैसे चलेगा। तो अभी इसलिए Biden पे काफ़ी हद तक प्रेशर है कि मार्क माइली को ये फायर करे, मगर लगता नहीं है कि ये इनको फायर करने वाले हैं, क्योंकि ऑब्वियस ही बात है मार्क माइली ने काफ़ी, मैं कहूँगा, एडवांटेज दिया था जो Biden को इन दी इलेक्शन। और जो ये सारा एपिसोड यहाँ पर हुआ है, इससे ये बात भी पता लगती है कि Trump की सबसे बड़ी गलती ये थी कि इनको टीम चूज करना नहीं आता था। वैसे एक बार को काफ़ी वाइज आदमी थे, लीडर अच्छे थे, मगर जो इनके आसपास लोग थे कभी भी इनके प्रॉपर कंट्रोल में थे नहीं। आपने देखा होगा इनकी प्रेसिडेंसी के दौरान ऑलमोस्ट हर दूसरे तीसरे महीने कोई ना कोई आदमी फायर होता था। ये एक आदमी को काम पे रखते थे, फिर इनको लगता था कि नहीं नहीं ये मेरे लिए सही काम नहीं कर रहा, फिर उस आदमी को ये फायर करते थे। तो कभी भी इन्होंने एक प्रॉपर टीम बनाई नहीं, इनको प्रॉपर लोग नहीं मिले जो सिर्फ इनके लिए ही काम कर रहे थे। तो ये मैं कहूँगा एक ट्रेजेडी थी इनकी पूरी प्रेसिडेंसी की। तो इन दी एंड मैं यहाँ पे आपसे पूछूंगा कि क्या आप मानते हैं कि मार्क माइली ने वैसे ठीक किया, या फिर इनको जो अपनी ड्यूटी थी ये निभानी चाहिए थी, इनको फॉलो करने चाहिए थे अपने प्रेसिडेंट के ऑर्डर, चाहे एक बार को Trump चाइना के अगेंस्ट वॉर के ऑर्डर भी दे रहे थे। लिखिएगा इसके बारे में कमेंट सेक्शन में। I am sure all of us would like to read your answer. और फाइनली अगर मैं ये भी ऐड कर दूं कि Unacademy का जो यूपीएससी कोर्स है इस पर मेगा डिस्काउंट चल रहा है इस वक्त। सिंपली जाओ Unacademy डॉट कॉम पे। एक्चुअली जो ये पूरा पेज है ना, ये मैं आपको नीचे जो, अ, कमेंट सेक्शन है, पिन कमेंट सेक्शन, वहाँ पे प्रोवाइड कर दूंगा और यहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं Unacademy का यूपीएससी कोर्स, जिस पे इस वक्त हैवी डिस्काउंट है। यूजुअली आप देखोगे कि जो 24 महीने का कोर्स था वो था करीब तीन हज़ार रुपये का, डिस्काउंट लगकर वहाँ पे जो रेट है वो पहुँच रहा सत्ताईस सौ रुपये पर मंथ पर, मगर ऑलरेडी ये सत्ताईस सौ रुपये पर मंथ हो चुका है बिकॉज ऑफ द डिस्काउंट. इस पर लगेगा एडिशनल डिस्काउंट। अगर आप यूज़ करते हैं promo code P D ten, the prices will fall even more. तो सिर्फ पच्चीस सौ रुपये से कम में आप यूपीएससी प्रीलिम्स और मेंस की तैयारी कर पाएंगे with Unacademy's UPSC course. So go to Unacademy dot com and use the code P D ten. So इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.